बीसवीं शताब्दी के एक महानतम भौतिकविद, नोबेल पुरस्कार से सम्मानित एरविन श्रोडिंगर कहते हैं, पूर्व से पश्चिम में कुछ रक्तदान आवश्यक है ताकि पाश्चात्य विज्ञान को आध्यात्मिक रक्ताल्पता से बचाया जा सके। संपूर्ण संसार में उपनिषदों के अतिरिक्त कोई जीवन दृष्टि का स्रोत नहीं है जिसमें हमें विविधता में एकता का दर्शन हो सके। जर्मनी के महानतम वैज्ञानिकों में से एक तथा क्वांटम यांत्रिकी के स्वप्रणेता में नोबेल पुरस्कार वेर्नर हाइजेनबर्ग ने कहा है, भारतीय दर्शन के बारे में चर्चा करने के बाद क्वांटम भौतिकी के जो विचार नितांत विचित्र और अविश्वसनीय लग रहे थे, एकाएक अर्थपूर्ण लगने लगे। पश्चिम के ज्ञानोदय युग के सर्वोत्कृष्ट लेखक, आलोचक, निबंधकार, इतिहासकार एवं दार्शनिक फ्रांसवा एवं वोल्तेयर ने कहा है, मैं सुनिश्चित हूँ कि खगोल शास्त्र, ज्योतिष, देहांतरण आदि सारा ज्ञान गंगा के तट से आया है। यह बहुत महत्वपूर्ण तथ्य है कि कोई ढाई हजार वर्ष पूर्व पाइथागोरस निश्चित ही रेखागणित सीखने सामोस से गंगा गया था, किंतु उसने यह कठिन और अनजान यात्रा कभी न की होती यदि यूरोप में ब्राह्मणों के विज्ञान की प्रतिभा की धाक वर्षों से न जमी होती। वेद सबसे मूल्यवान उपहार है जिसके लिए पश्चिम पूर्व के प्रति सदा ऋणी रहेगा। श्रेष्ठतम जर्मन दार्शनिक तथा लेखक आर्थर शोपेनहावर कहते हैं, उपनिषदों के अध्ययन के समान लाभकारी तथा उन्नयन वाला उन्नयन करने वाला पवित्र साहित्य विश्व में दूसरा नहीं है। इस साहित्य के अध्ययन से मुझे जीवन में शांति मिली है और मृत्यु पर भी शांति की प्राप्त होगी, जो इनका गहनतम लेखन एवं चिंतन का ही परिणाम है। वैदिक ज्ञान तक पहुंच वर्तमान सदी के लिए विशेष सौभाग्य की बात है। प्रसिद्ध अमेरिकी भौतिकविद, परमाणु बम की सैद्धांतिक संकल्पना करने वालों में प्रथम जॉन आर्चिबाल्ड व्हीलर कहते हैं, मुझे ऐसा लगता है कि पूर्व के चिंतक सर्वज्ञाता थे और यदि हम उनके द्वारा दिए गए उत्तरों का अनुवाद मात्र ही अपनी भाषा में ढाल सकें तब हमें अपने सारे प्रश्नों के उत्तर मिल जाएंगे। यह उत्सुकता का विषय है कि श्रोडिंगर, नील्स बोर और ओपेनहाइमर जैसे व्यक्ति उपनिषदों के ज्ञाता थे। विश्व के सर्वश्रेष्ठ वैज्ञानिकों में से एक, जिन्हें एटम बम का जनक कहा जाता है, जूलियस आर ओपेनहाइमर ने कहा, हम आधुनिक विज्ञान में जो कुछ भी पाएंगे वो प्राचीन हिंदू ज्ञान का उदाहरण, प्रोत्साहन एवं संशोधन है। अमेरिका के श्रेष्ठतम दार्शनिक, लेखक, सामाजिक आलोचक, भावातीतवादी हेनरी डेविड थोरो कहते हैं, वेदों का एक वाक्य मैसाचुसेट्स प्रांत से अनेक गुना मूल्यवान है। जब भी मैंने वेदों का कोई भी अंश पढ़ा है, मैंने पाया है कि किसी विचित्र और अनजानी देवी प्रकाश ने मेरे अंतरतम को उजाले से भर दिया है। महान वैदिक उपदेशों में संप्रदायवाद लेश मात्र भी नहीं है। वेद सार्वकालिक, सार्वभौमिक और सर्वजनीन है। वे महान ज्ञान की प्राप्ति का उत्तम मार्ग हैं। जब मैं इन्हें पढ़ रहा होता हूँ तब मुझे लगता है कि मैं गर्मियों की रात के चमकदार आकाश के नीचे खड़ा हूँ।
प्रख्यात जापानी शोधकर्ता जिन्होंने संस्कृत और पाली भाषाओं का अध्ययन किया, हाजिमे नाकामुरा कहते हैं, भारत और जापान के बीच सांस्कृतिक संबंध बहुत पुराना है। जापानी संस्कृति आज जितनी समृद्ध, समुन्नत व परिष्कृत है, उसका श्रेय भारतवर्ष को ही जाता है। अमेरिकी सैद्धांतिक भौतिकीविद जेक सरफाती ने कहा, मेरी समझ में सामान्यतः सापेक्षता तथा क्वांटम सिद्धांत दोनों ही एक मूल सिद्धांत के अनुपूरक पक्ष हैं, जो कि ब्रह्मांडीय चेतना से संबंधित होंगे। भारतीय सांख्य दर्शन का महत्व ब्रह्मांडीय चेतना या संपूर्ण सृष्टि का आधार है। फर्चियों दादा चैन के शब्दों में, वेद में बुद्धिमत्ता और ज्ञान संघनित अवस्था में है। फ्रेंच स्कॉलर मार्सेलिन डेल्वो ने पाया कि ऋग्वेद मानवता के महान राजमार्गों की सबसे उदात्त अवधारणा है। इन वक्तव्यों को जानने के बाद आप अपने पुरातन ज्ञान विज्ञान के धरोहर पर अवश्य गर्व महसूस कर रहे होंगे। हालांकि ये सारा ज्ञान विज्ञान सिर्फ हमारा ही नहीं है, बल्कि समूचे संसार का है, समूचे ब्रह्मांड का है। लेकिन मैं अपना कह रहा हूँ, क्योंकि वर्तमान में सिर्फ हमारे ही देश ने इस ज्ञान को संरक्षित रखा है। इस वीडियो में इतना ही। The knowledge curator से जुड़ने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।